सब्सक्राइब किजिए सिंपिरंस किचन को और बेल आइकोन को दपाइए ताकि मेरी कोई भी रेसिपी आप से मिसना हो इटाइब टोटली प्रेजि़ पत्तो हेँ बिधान अब ममें अजा पस्तो ग्राम एक निया है राइस को कैसे बॉल करना है, इसका वीडियो मैंने पहले ही मेरे चानल पर अप्लोड कर रखा है, आप उसमें से देख सकते हैं तीन बड़ी टमाटर, चोकंतुक्रों में कटे हुए, दही चाहिए हमें 250 ग दही को अच्छे से पेटले ताकि इसमें कोई लंज रहे तीन बड़ी प्यास, फ्यक्यूवी, अब जब हम बिव्यानी कॉर्मा बनाते हैं तो इसमें फ्यक्यूवी प्यास बहुत ही साथा जबुवी होती है तो प्यास को परफेक्टली कैसे फाइ किया जाए, इसका भी व्यूडियो मैंने अपने चैनल पे अप्लोड कर रखा है, आप अगर चाहे तो मैं इसकी लिंक प्रिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी इसके अलावा हमें कुछ पाउडर मसाले और कुछ खड़े मसाले चाहिए वो देख लेते है, पाउडर मसालों में हमें चाहिए बिव्यानी मसाला, आप कोई भी बिव्यानी मसाला ले सकते है, वो मैंने ले लिया है, देर टेबिल स्पून, हल्थी पाउडर चाहिए हमें 1 लाल मिर्ची पाउडर 1 teaspoon गवे मसाला पाउडर 1 teaspoon 1 teaspoon घनिया पाउडर 1 teaspoon और साथ ही हमें चाहिए हमें हरी मिर्च यहाँ पे मैंने 3-4 हरी मिर्च ले लिया है जिसको की मैंने इस तबहा से बीच में कट कर लिया है आप टीखा अपने हिसाब से कम साथा कर सकते हैं खड़े मसालों में हमें चाहिए तेजपत्ता, जावेती ले लेंगे, एक बड़ी लाइची, तो हवी लाइची, दालचीनी, तीन से चाव लॉंग, तीन से चाव काली मिर्च, तो यह हमने खड़े मसाले देख लिया है, अब काविश के लिए और या बिव्यानी में डालने क यह तो गी में भी बना सकते हैं, मैं यहां पर गी और कुकिंग उइल दोनों यूज करने वाली हूँ, अध्वक अवलसून की पेस्ट चाहिए, तो यह तो जाएंगे, तो पीवे से जावे लेंगे, तो यहां पर जाएंगे, तो यहां पर जाएंगे ने पर चुट जाएंगे वाइस कैसे बोईल करना है, यह तो मैं आपको पहले ही पता दिया, अगर चाहे तो मैं चानल पर वाइस कैसे बोईल किया जाएंगे उसे देख सकते हैं, तो चिकन को मैंट करने के लिए यहां पर मैं जाल दूँगी अधवक अवलसून की पेस्ट, साथी डालें जाएंगे टमाटर, दही दाल देंगे इसमें, दही को अच्छे से पेट ले ताकि इसमें कोई लम्स न रहे, अब हमने जो पाउडर मसाले लिए थे वो पाउडर मसाले और हवी मिर्च हमें यहां पर डाल देंगी है, सॉल्ट अट कर देंगे, नमक मिर्च आप अपकी हिस पुदीना पत्ती डाल देंगे, पुदीना पत्ती को अब हाथों से तोड़ के डाल सकते हैं, और अगर चाहे तो पुदीना पत्ती हवा धनिया और हवी मिर्च की पेस्ट पना कर भी इसमें डाल सकते हैं, अब हम इसमें डालेंगे हवा धनिया, देखिए अब हमने इसमें अगर आपके पास समय जादा है तो आप इसे जादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं यह जितना जादा मैविनेट होगा उतना ही जादा खाने में टेस्टी लगेगा तब इसे गंटे के लिए लग देते हैं अब हम चलते हैं इसे बनानी के लिए यहां पर मैंने एक जणा दिया है पाइन गरम हो चुका है देल और घी दोनों यह ज़्यवर्मित मैं तेल और घी ही मैं एक मासाले डाले जला देंगे ऐसे और मसाला को हमें आदाम नित तक की चलाते हुआ अच्छे से फून ने देना है ताकि इसका प्लेवर तेल में अच्छे से उतर जाए आदाम नित पात मसाले अच्छे से बून चुके हैं अब हमें हमारा मैंनेटर अच्छे से मिक्स कब लेंगे और भीमी आच पर 10-15 मिट तक के पपने के लिए छोड़ देना है अच्छे से मिक्स कर लिया है अब इससे एक लिड धख देंगे और ग्यास की फ्लेम लो रखेंगे लो प्लेम पर हमें इसे ठक कर भीमी आज पर 15 मिट तक के पका लेना है ताकि चिकन है वो टेंडर हो जाए और सारे मसाले इसमें इसमें चले जाए जाए 10-15 मिट हो चुके है पांट का टकर नटा देंगे जैसे कि मैं आप तो बताया था इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे तो इसे साफसे मैं इसे बीच-बीच में चला दिया था और यह हमारी जो अपनकर बिल्कुल तैयार है चिकन अच्छे से टेंटर हो चुका है अब गयाश की प्लेम बंद बंध घे शीप करें चलाद के ईचन गरने प्लिच मेल एल प्लिया का टीचिट्ष नहीं हम जब यह आता है उपे फूड कल डाल हूँ लेकिन मैं यहाँ हम इसे बीचिकन पर पानी डाल हूँ चैकन पर क्लीच मेल करें दे टमारे तो làम यहां पालिया जिसको की में अच्छे से में आले तो कोला है मैं एंप यहां पानी डाल डाल दूटिया घ्टिक्षाच द्वेकल यहां प得 अभनी और डाल देंगे आ पहला पतिंगे दोर ждा थें की व्लती तोर द OLED ने estéर तो आप की दाल워요 एक आखा इरायस कपरणाए से कारा इसन अगुद्ट है अगर बहुत अच्छी जालती हो जहां में आखानी रहा हमें up का ओसे को सब्सक्षा जाए जाएं भी अभी करें Çामिक जासि ब चाहिं एट अपर जकें देशन दैशे बात कर बशना है यहां पर अगर चाहे तो फूर कलर डाल सकते हैं या तो फिर अकनी की उपर जो ऑईल आ जाता है वो नीट डाल सकते हैं मैंने यहां पर वो ऑईल निकाल लिया था यहां पर इसमें डाल रही हूँ क्लों थो झाल सकते हैं आपके पास केबरा वॉर्टर तो वह ढ उसकते हैं। एक पे ऐ्या डालने के बाद आपके बने के द्सक्राइव नियुट हैं। पीज्की प्रें बगे नियुक्त रागना श॥े तरह से Shock प्यूम। पहले 2 मिट तक के पकाना है उसके बाद गयास के फ्लम मिडियम कर देंगे या लो कर देंगे लो फ्लम पे इसे 7-8 मिट तक के पका लेंगे तो देखिए यहाप में इसे कर दिया है अगर आपके पास जाड़े तले का बरतन नहीं है तो आप इसे मीचे पैन या तवा रख सकत तो टोटल हमें इसे 10 मिट तक के पका लेना है उसके बाद जो बिव्यानी है वो बनकर तैयारे तो यह देखिए 10 मिट हो चुके है पानकाटकर नटावेंगे आप देख सकते है कि हमारी गर्मा करम बिव्यानी बनकर बिल्कुल तैयावे क्यास के ब्रेंगे बनकर देंगे अब इसे सर्फ करते वक्त हम एक साइट से सर्फ करेंगे ताकि हर फ्लेट में यह बरावर से देखिए फिर्यानी बनकर बिल्कुल तयारे और इसे में निकाल लिया है हमने जो चिकन के पीसेस पर फूड कलर डाला था आप देख सकते हैं कि उसके वज़े से चिकन के पीसेस को जो है बहुत ही अच्छा सा कलर आ गया है